चाँद पर लैंड करते ही chandrayaan3 का पहला मैसेज आया है, भारत, मैं अपनी मंजिल पर पहुँच गया और तुम्हें भी।
शुरुआत भी बहुत ही अच्छे ढंग से हो चुकी है।
Lot of applause indicates that, uh, till now the performance has been nominal. We are in the vertical descent phase 1. The altitude is being brought down from 800 meters and we are nearing and approaching the lunar surface.
जी, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि लैंडर का हाइट लगातार कम होता जा रहा है। इस समय हम लैंडिंग साइट के जस्ट ऊपर हैं और इस समय इसकी ऊंचाई लगभग लगभग 600 मीटर के आसपास है। इस, इस, इस फेज के दौरान लगभग 150 मीटर के ऊंचाई पे पहुँचने के बाद लैंडर अगेन।
chandrayaan3 ने लैंड करते ही अपना संदेश भारत को भेजा है। बता दें कि भारत ने विश्व गुरु बनने की दिशा में बुधवार को बड़ी छलांग लगाते हुए चाँद के उस भाग पर राष्ट्रीय तिरंगा लहरा दिया जहाँ आज तक कोई भी देश नहीं पहुँच पाया था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के वैज्ञानिकों ने chandrayaan3 को चाँद के दक्षिणी ध्रुव पर उतारकर अंतरिक्ष की दुनिया में इतिहास रच दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दक्षिण अफ्रीका से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से वैज्ञानिकों को बधाई देते हुए कहा कि आज सफलता की अमृत वर्षा हुई है। देश ने धरती पर सपना देखा और चाँद पर साकार किया। कुछ दिन पहले रूस ने चाँद के दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने की कोशिश की थी, लेकिन उसका लूना 25 अंतरिक्ष यान चाँद की सतह से टकराकर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। ऐसे में भारत के chandrayaan3 मिशन की अहमियत और बढ़ गई थी। पूरी दुनिया की नज़र इस मिशन पर थी। chandrayaan3 की सफलता के लिए देश के कोने-कोने में आज सुबह से पूजा, प्रार्थना और इबादत की दौर शुरू हो गई थी। वैज्ञानिकों ने chandrayaan3 को चाँद की ऐसी सतह पर उतारा है जो मुश्किलों की जाल से घिरी है। सबसे बड़ी चुनौती यहाँ का डार्क यानी अंधेरा था। यहाँ पर लैंडर विक्रम को उतारना काफ़ी मुश्किल था क्योंकि चाँद पर पृथ्वी की तरह वायुमंडल नहीं है। हमारे वैज्ञानिकों ने मुश्किलों को राई बनाकर पुरानी गलतियों से बड़ी सबक लेते हुए chandrayaan3 के लैंडर और रोवर प्रज्ञान को चाँद के उस आगोश में पहुंचाकर सांस ली जहाँ से कई खगोलीय रहस्यों का परत दर परत खुलेगा।